आज हम बात करने वाले हैं Redmi phone में App Lock Kaise Laga सकते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करके नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स वाला ऑप्शन, ऐप्स पर क्लिक करिए। ऐप्स पर क्लिक करके नीचे देख सकते हैं ऐप लॉक, ऐप लॉक पर क्लिक करिए। ऐप लॉक पर जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे आएगा टर्न ऑन, टर्न ऑन पर क्लिक करिए। क्लिक करके अब यहाँ पर एप्लीकेशन पर जो पैटर्न लॉक आप सेट करेंगे वो पैटर्न लॉक ड्रॉ करिए। अगर पिन पासवर्ड सेट करेंगे तो चेंज पासवर्ड पर क्लिक करके पिन या फिर पासवर्ड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि हम ड्रॉ करेंगे अपना पैटर्न लॉक, हम एप्लीकेशन पर पैटर्न लॉक सेट करेंगे। तो ये हमने पैटर्न लॉक ड्रॉ किया। उसके बाद फिर से एंटर करिए कंफर्म करने के लिए। तो ये फिर से एंटर किया, नीचे नेक्स्ट करिए, यहाँ पर not now करिए, तीन से चार सेकंड वेट करिए, लेफ्ट साइड में not now पर फिर से क्लिक करिए। फिर से क्लिक करके जैसा कि देख सकते हैं ये वाला पेज आपके सामने आएगा। अगर इन सारे एप्लीकेशन को लॉक करेंगे तो नीचे यूज़ ऐप लॉक पर क्लिक करिए। अगर लॉक नहीं करना चाहते हैं तो इस टाइप से अनसेलेक्ट करिए और अनसेलेक्ट करके यूज़ ऐप लॉक पर क्लिक करिए। और यहाँ पर अगर आपने अपने फ़ोन में फिंगर लॉक लगाया हुआ है तो यहाँ पर आप उसे ओके करके लगा सकते हैं। तो पहले आपको ऐड करना पड़ेगा सेटिंग्स में, तो हमने ऐड नहीं किया है तो फ़िलहाल के लिए इसे कैंसिल करेंगे। अब उसके बाद आपके सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे फ़ोन के। जिस एप्लीकेशन को लॉक करेंगे यहाँ पर बस इस वाले ऑप्शन को चालू करिए। चालू करके देख सकते हैं यहाँ पर आपके फ़ोन में ऐप लॉक काम करने लग जाएगा। यहाँ पर कैंसिल करिए। तो इस तरीके से एप्लीकेशन पर लॉक लगा सकते हैं Redmi के फ़ोन में। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।